नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों आप उससे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ updates मिल जाएंगे। और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों एक नया फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट इंट्रोड्यूस हुआ है, The Hundred. तो दोस्तों ये क्या है, ये फॉर्मेट, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंस है और क्या क्या न्यू रूल्स हैं, इनको समझेंगे। एंड दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इतना जानना जरूरी है कि The Hundred किससे रिलेटेड है, क्रिकेट से रिलेटेड है। एंड ये मेन विमेन दोनों की क्रिकेट को चेंज कर रहा है। और एग्जाम रिलेटेड आप ये भी जरूर जानिएगा कि इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के द्वारा इसको प्रमोट किया जा रहा है, English and Wales cricket board ECB इसको प्रमोट कर रही है। तो कुछ ये सब पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं। कभी कभी UPSC कुछ इंटरटेनमेंट वाले सेक्शन से, स्पोर्ट्स से, कुछ इस प्रकार के सेक्शन से सवाल पूछ लेती है, तो इसीलिए इस टॉपिक को हम कवर भी कर रहे हैं। दोस्तों सबसे पहले हम देखें तो The Hundred है क्या। तो दोस्तों अगर आप देखें तो England and Wales cricket board ECB अगर आप देखें तो इन्होंने 2020 कह सकते हैं लगभग इन्होंने ही वो 2020 को इस बड़े स्केल पर प्रमोट करना शुरू किया और यही 2020 को इस बड़े स्केल पर लेके आए। और ये धीरे धीरे आपको मालूम ही है ग्लोबल सक्सेस हो गया। और आज आप देख सकते हैं आईपीएल से लेके हर कंट्री, हर क्रिकेट लीग अपना अपना कुछ ना कुछ 2020 फॉर्मेट रन करती है। तो वही ईसीबी अब एक नया फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट लेके आई है जिसका नाम क्या है, The Hundred. दोस्तों ये क्रिकेट को नए रूल्स के साथ बनाया गया है, नया पैकेज है और सिर्फ ढाई घंटे में एक गेम को खत्म कर देना है। तो उद्देश्य है दोस्तों कि क्रिकेट को यूथ तक पहुंचा सके। तो जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, स्पेशली इंग्लैंड अगर आप देखें तो यहां पर काफी ज्यादा ड्रॉप हो रहा है यूथ का इंटरेस्ट क्रिकेट में। तो कैसे यूथ को क्रिकेट तक पहुंचाएं, क्रिकेट को यूथ तक पहुंचाएं, उसके लिए कह रहे हैं ये नया फॉर्मेट जो एक्साइटिंग फॉर्मेट है, एड्रेनलिन फील्ड फॉर्मेट है, काफी इंटरेस्टिंग होगा। तो क्या है ये रूल्स, क्या है, क्रिकेट को कैसे पैकेज किया जा रहा है कि ये गेम इतनी एड्रेनलिन पंपिंग होने वाली है, तो आइए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो 2020 अगर हम देखें तो 20 ओवर का होता है, यानी कि 120 बॉल्स लगभग होते हैं। पर दोस्तों 100 में बस 100 बॉल होंगे, यानी 20 गेंद कम होने वाले हैं। दोस्तों 20 गेंद कोई बड़ी बात नहीं है, पर आप अगर देखें तो इसमें एक जो हमारा एक ट्रेडिशनल ओवर होता है वो 6 बॉल का होता है। तो हर 6 बॉल के बाद क्या होता है, तो आप देखिए तो हर 6 बॉल के बाद दोस्तों फील्ड वापस से सजाई जाती है, जिसमें क्या होता है बहुत टाइम चला जाता है। तो उसमें क्या होता है गेम लंबा खींचने लगता है। पर यहां पर दोस्तों फील्ड को वापस 10 गेंद के बाद सजाई जाएगी, यानी 10 गेंद तक सेम फील्ड में खेल होना है। तो फील्डिंग साइड 10 बॉल के बाद फील्ड चेंज करेगी और एक बॉलर कितना लंबा एक ओवर जो छह बॉल तक एक बॉलर बॉल करता है, यहां पर आप देखें तो बॉलर पांच गेंद बॉलिंग करेगा, चाहे तो दस कंजिक्यूटिवली, यानी एक पूरा का पूरा फील्ड के स्ट्रेच में चाहे तो वही बॉल कर सकता है। यानी कि एक ओवर यहां पर एक बॉलर की पांच गेंद की या फिर दस गेंद की होगी। तो एक बॉलर लगभग पांच बॉल कंटिन्यूअसली कर सकता है, चाहे तो दस बॉल कर सकता है। ये किसका कॉल है? कैप्टन का। कैप्टन चाहे तो पांच गेंद करवाए, चाहे तो दस गेंद करवाए, लेकिन एक बॉलर एक गेम में मैक्सिमम बीस गेंद बॉलिंग कर सकता है, तो ट्वेंटी बॉल्स पर मैच। जो अपने यहां देखें तो अगर हम ओडीआई देखें तो दस ओवर होता है यानी साठ बॉल, और अगर ट्वेंटी ट्वेंटी देखें तो चार ओवर होता है। वैसे ही आप देखें तो बॉलिंग साइड को स्ट्रेटेजिक टाइम आउट भी मिलेगा दो मिनट का, एंड कोच भी ग्राउंड पर आ सकता है और बीच में आके आप देखें तो ग्राउंड में वो फील्डर्स एंड प्लेयर्स के साथ टैक्टिक्स मैच की क्या होनी है वो डिस्कस कर सकता है। शायद आपने श्रीलंका के साथ इंडिया के दूसरे गेम में देखा होगा कैसे राहुल द्रविड़ आए थे, डगआउट पे आके ट्वेल्थ मैन को ज्ञान दिया और फिर वो ट्वेल्थ मैन जाते हैं, जाके बैटिंग करते हुए इंडियन प्लेयर्स को बताते हैं क्या क्या राहुल द्रविड़ जी ने कहा है, तो वो सारी बातें उनको पहुंचाते हैं। तो कोच अब सीधा सीधा खुद आ सकते हैं, ये पैंतरे अब इस्तेमाल नहीं करने होंगे, डायरेक्टली कोच आएंगे और आके बताएंगे। फिर आप अगर देखें तो एक पावर प्ले 25 गेंद का होने वाला है। तो इसमें अगर आप देखें तो दो फील्डर पावर प्ले के दौरान थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर बस दो ही फील्डर अलाउड होंगे। एंड इतना ही नहीं दोस्तों, इसमें आप अगर देखें तो बॉलिंग साइड भी अगर हम चाहें देखें दोस्तों तो स्ट्रेटेजिक टाइम आउट ले सकती है ढाई मिनट की हर इनिंग्स में। तो याद रखिएगा, तो 25 बॉल का पावर प्ले, याद क्या रखना है आपको, तो बस देखना है, खेलना है। तो 25 गेंद का पावर प्ले होने वाला है एंड जिसमें टू फील्डर्स थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर अलाउ होंगे। इसके सिवा दोस्तों अगर आप कोई नो बॉल डिलीवर करे तो वहां पर दोस्तों दो गेंद दो रन उसको मिलेंगे और फ्री हिट तो अगली बॉल होगी ही होगी, तो दो रन भी मिलेंगे नो बॉल पे। इसके सिवा दोस्तों लेग साइड में मैक्सिमम पांच फील्डर्स ही अलाउड होंगे एंड डकवर्थ लुईस मेथड भी होगा इनकेस बारिश हो जाती है, लेकिन डकवर्थ लुईस मेथड को जिसको ओवर्स के टर्म्स में कैलकुलेट किया जाता है उसको बॉल्स के टर्म्स में कैलकुलेट किया जाएगा, तो थोड़ा चेंज किया जा रहा है, ट्वीक किया जा रहा है। वैसे ही दोस्तों आप अगर देखें तो अगर कोई कैच आउट हो जाता है तो इस बीच में नॉर्मल क्रिकेट में हमारा क्या होता है कि कैच आउट होता है और अगर क्रॉस हो गया तो क्या होता है, नया अगर क्रॉस हो गया तो अगर मारा हवा में और एक रन वाले या नॉन स्ट्राइकर एंड पर पहुंचा तब तक कैच आउट हो गया, तो नया प्लेयर कहां पर आता है, तो नया प्लेयर देखिए तो नॉन स्ट्राइकर एंड पर आता है। लेकिन अब वैसा नहीं होगा, अब क्रॉस वाला सिस्टम कुछ नहीं है, तो अगर क्रॉस भी हो गए तो क्या होगा, कैच आउट हुए तो प्लेयर को, नए प्लेयर को ही स्ट्राइक लेनी होगी। इसके सिवा दोस्तों अगर हम देखें जो फील्डिंग टीम है, देखिए यहाँ पे पर्पस क्या है ना, गेम को शॉर्ट रखना है, यानी टाइम को एडहेयर करना बहुत जरूरी है। तो इसके लिए दोस्तों आप अगर देखें तो अगर 100 बॉल का जो अलॉटेड टाइम है उस टाइम से ज्यादा देर होने लग गया, अगर फील्डिंग टीम 100 बॉल्स को अलॉटेड टाइम में नहीं फिनिश करेगी तो जितने देर एक्स्ट्रा वो बॉलिंग कर रहे हैं उतने देर रिंग के 30 यार्ड सर्कल के अंदर एक एक्स्ट्रा फील्डर रखना होगा। यानी अगर आप टाइम एक्स्ट्रा ले लिए तो आपको फिर प्लेयर्स कम आपको बाउंड्री के पास रखने मिलेंगे, तो ज्यादा रन आप गंवाने वाले हैं। तो इस तरीके से भी पनिश किया जाएगा। तो दोस्तों पूरा गेम को अगर हम देखें तो यहां पर फोकस किया जा रहा है गेम शेड्यूल को फॉलो करें, एंड कुछ गेम्स का जो 10 वॉल भी इस तरीके से रखा गया है जो कि आज के टाइम में जो टेलीविजन मीडिया है जो उसमें जो प्रॉपर एडवर्टीजमेंट के जितने देर के स्लॉट होते हैं कुछ उतने ही देर के स्लॉट को एडहेयर करवाया जाएगा। तो उसके अनुसार इस गेम को डिजाइन किया जा रहा है। एंड अच्छी बात क्या है, इसमें जेंडर इंक्लूजन है, तो विमेन क्रिकेट को भी उतना ही फोकस किया जा रहा है जितना मेन क्रिकेट को फोकस किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मेन विमेन सभी इसमें आपको दिखेंगे, हर देश भर के विमेन मेन आपको सारे देखने मिलेंगे। तो विमेन क्रिकेट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। एंड सेम डे में सेम मैदान में मेन एंड विमेन दोनों का गेम होने वाला है। आप देख सकते हैं दोस्तों जैसे ये 26 जुलाई का है, तो 26 जुलाई का विमेन का गेम 1930 7:30 पे इंडिया के हिसाब से, और मेन का 2300 11 बजे इंडिया के हिसाब से, कहां पे ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम में होने वाला है। तो सेम ग्राउंड पे Trent Rockets Northern Superchargers same team है, लेकिन ये अगर आप देखें तो ये विमेन टीम है, ये मेन टीम है। और अगर आप एक टिकट लेते हैं तो वो टिकट दोनों गेम कवर करती है, यानी दर्शकों को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है कि वो दोनों गेम देखें और दोनों की फैन फॉलोइंग बढ़े। तो विमेन यहां पर कोई जैसे क्रिकेट में या अन्य स्पोर्ट्स में हम देखें तो उस प्रकार से परसू नहीं किया जाता है विमेन के गेम को, तो यहां पे वैसा ना हो इसके लिए दोनों को प्रमोट किया जा रहा है। तो जेंडर इंक्लूजन भी इस वक्त ईसीबी जब इस गेम को प्रमोट कर रही है The Hundred, तो उसको फॉलो कर रही है। तो दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बस इतना जानिए The Hundred क्या है, न्यू रूल ऑफ क्रिकेट है, कहां पे इंट्रोड्यूस हुआ है, इंग्लैंड में इंट्रोड्यूस हुआ है, किसने किया है, England and Wales cricket board ने किया है। एंड पर्पस क्या है, गेम को एक्साइटिंग बनाना, गेम को शॉर्ट करना और आज के टाइम के हिसाब से यूथ को इस गेम में लेके आना।
दोस्तों I hope आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों जब भी Unacademy पर आए यूज the code KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में मेरे द्वारा आपको मिलेगी एंड ये हैंड होल्डिंग मैं खुद प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों आप Unacademy में देख सकते हैं इंडिया के Best Educators हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर इस वक्त देख पा रहे होंगे। तो इनके द्वारा बनाया गया है ढेर सारा कोर्स एंड ये सारा सब्सक्रिप्शन आपको एक साथ मिल जाएगा। इनके द्वारा बनाए गए जितने भी Unacademy में UPSC CSE category में कोर्सेज हैं ये सारे आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसकी कीमत 1 अगस्त से बढ़ने वाली है, लेकिन इस वक्त आपको बहुत ही ज्यादा रीजनेबल प्राइस में हम ये प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड आप जैसा देख सकते हैं दोस्तों, तो ये प्राइसेस जो इस वक्त आपको मिल रही हैं, आप जैसा स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक साल की कॉस्ट बैच कोर्स की सवा लाख, फिर आप देखें मेंस टेस्ट सीरीज इसकी कीमत तीस हजार, फिर आप देखें तो प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज की कीमत पंद्रह हजार, किताबों की कीमत दस हजार, ऑप्शनल बैचेस की कीमत पचास हजार। ये टोटल कॉस्ट दोस्तों दो लाख तीस हजार करीब होती है। ये आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं बस और बस 57,500 में, और 1 अगस्त से प्राइसेस बढ़ेंगी। पर दोस्तों यहां पर और एक अच्छी न्यूज है। अच्छी न्यूज क्या है, हम आपको एडिशनल 10% ऑफ दे रहे हैं, जिसके तहत जीएस प्लस ऑप्शनल की कीमत है लिमिटेड पीरियड के लिए 49,680 रुपीज। तो इसमें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं ये हम लिमिटेड डिस्काउंट, तो KC10 code का इस्तेमाल करें। इसके सिवा दोस्तों आप देख सकते हैं CSE assure programme भी रन कर रहे हैं, जिसके तहत आपको हम एक साल की सब्सक्रिप्शन मींस 2022 तक, दो साल की सब्सक्रिप्शन मींस 2023 तक वैलिड रहेगी आपकी। और साथ ही साथ आपको फ्री टेस्ट सीरीज हम दे रहे हैं, किसी भी जीएस ऑप्शनल कॉम्बो में ऑप्शनल का भी टेस्ट सीरीज है, जीएस का भी टेस्ट सीरीज है। इसके सिवा दोस्तों सीएसई एश्योर है, अगर आप दो साल में दो साल की सब्सक्रिप्शन लें और उसके बावजूद अगर आप UPSC CSE exam नहीं क्लियर कर पाते तो आपको एक साल की एक्सटेंशन मिल जाएगी। और Unacademy नोट्स हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल हैं, 20 बुक्स हैं, आपको घर पे शिफ्ट किए जाएंगे, पहुंचाए जाएंगे। और टेस्ट सीरीज है दोस्तों फ्री प्रोवाइड की जा रही है लगभग 30,000 कीमत की। और साथ ही साथ जीएस ऑप्शनल में कॉम्बो में ह्यूज डिस्काउंट है 49,680 रुपीज सिर्फ कुछ दिनों तक ही है, तो इसका लाभ उठाएं। ये ऑफर दोस्तों आपको बता दूं मैं, ऑप्शनल टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, तो ये 28 जुलाई को खत्म हो रही है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों आप देख सकते हैं प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज में 80 टेस्ट हैं, जिसमें 50 प्रीलिम्स टेस्ट हैं, 30 मेंस टेस्ट हैं। तो ये UPSC CSE का टेस्ट है, जीएस का 50 प्रीलिम्स 30 मेंस टेस्ट हैं। और साथ ही साथ दोस्तों लोन भी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ आप हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में भी फिजिकल बुक्स पा सकते हैं। एंड दोस्तों आपको मैं कीमत बता दूं, प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत है दो साल की 64,800 रुपीज, दो साल की आइकन की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। ये कॉस्ट तब है जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों एक साल की ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code KC10 Unacademy combat scholarship test का हिस्सा बने। 28 जुलाई से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं और फ्री टेस्ट सीरीज है, KC10 code का इस्तेमाल करें और इसका हिस्सा बने।
Thank you so much for joining, have a great day.